नमस्कार दोस्तों, मैं किशन स्वागत करता हूं आपका अपने टेक्निकल सीपी यूट्यूब चैनल। दोस्तों कैसे हो आप? तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अगर आप Airtel Payments Bank में सेविंग खाता, जीरो बैलेंस खाता या कोई भी खाता अगर खोलने जा रहे हैं तो इस वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं तीन ऐसे एक तरह से बोल सकते हैं आप बहुत ही महत्वपूर्ण बातें बताने वाला हूं जो कि नॉर्मल बात नहीं है, ये कोई नहीं जानता है। आपको मैं अपना एक्सपीरियंस शेयर करूंगा कि ये तीन बातें आपको बिल्कुल जानना जरूरी है, तभी आप Airtel Payments Bank का खाता खोलिएगा। अगर ये तीन जो मैं इंस्ट्रक्शन बताऊंगा अगर आप उसके लायक हैं तभी वो जा खाता खुलेगा, नहीं तो बहुत दिक्कत हो जाएगा, आपका पैसा डूब जाएगा, Airtel Payment Bank में आपका अकाउंट activate नहीं होगा। तो ये तीन बातें कौन कौन सी हैं जो महत्वपूर्ण हैं, बातें तो कई कई हैं लेकिन वो सब आप जान रहे होंगे, लेकिन जो तीन तरीका मैं बताऊंगा शायद आपको नहीं मालूम होगा। तो ये बात आपको जान लेना है, वीडियो को बिल्कुल स्किप मत करिएगा, शुरू से लेकर अंत तक देख के सारी बातें आपको समझ लीजिएगा। और अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा अच्छा लगता हो तो लाइक कर दीजिएगा, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जोर दबाइएगा, क्योंकि जब तक आप सब्सक्राइब नहीं करेंगे मैं कोई भी वीडियो डालूंगा आपके पास नोटिफिकेशन नहीं जाएगा, तो प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो चलिए दोस्तों ज़्यादा समय वेस्ट न करते हुए आज का वीडियो शुरू करते हैं। भाई बिल्कुल वीडियो ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, थोड़ा सा पेशेंस रखिएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पे जो तीन ऑप्शन है, अभी आप यूट्यूब पे हमें देख रहे हैं, आप मेरे चैनल पे जाकर देखिए एयरटेल पे कितना प्रॉब्लम इसमें चल रहा है। कई लोगों का अकाउंट activate जब एयरटेल का करने जा रहे हैं, वहाँ पे जब वो पेमेंट करने जा रहे हैं तो पेमेंट करने के बाद अकाउंट से पैसा कट जा रहा है, अकाउंट activate नहीं हो रहा है, किसी का बैलेंस ऐड करने का ऑप्शन नहीं आ रहा है। तो थोड़ा सा पाँच मिनट हमको दे दीजिए, आप पाँच मिनट से कम ही लूँगा, लेकिन जो ये तीन सवाल है वो आपको बता दूंगा और आप उससे सतर्क हो जाइएगा ताकि आप भी इस प्रॉब्लम से बच सकें। तो बिल्कुल स्किप मत करिएगा। तो मैंने यूट्यूब पे अपने चैनल पे कई ऐसे एयरटेल का समस्या को बता के रखा है और जो हो रहा है वही समस्या है। ऐसा नहीं कि मैं अपने तरफ से कोई समस्या बता दे रहा हूँ ताकि आप लोगों को ऐसा कुछ नहीं है, जो रेयर समस्या है वही मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। अभी देखिए तीन बातें मैं आपको बताऊंगा, तीन बातें ये जरूरी है। सबसे पहला, ये अकाउंट खोलने से पहले की ये बात है, ऐसा नहीं है कि अकाउंट अब अब आधा प्रोसेस कर लिए हैं, पैसा ऐड कर दिए हैं तो अब क्या होगा, तो नहीं, अकाउंट खोलने से पहले ये वीडियो देख लीजिएगा। अगर आप खोल चुके हैं, लाभ उठा रहे हैं Airtel Payments Bank का, तो बिल्कुल आप इसको स्किप कर दीजिए, मैं आपका समय वेस्ट नहीं करना चाहता हूँ, क्योंकि भाई सबका समय कीमती होता है, ठीक है। अभी देखिए यहाँ पे आ, सबसे पहले जो हमारा कंडीशन है दोस्तों कि एयरटेल का पेमेंट बैंक खोलने से पहले हमें उस फ़ोन में जिस भी मोबाइल से हम Airtel Payments Bank खोलना चाहते हैं, एयरटेल thanks app के माध्यम से एयरटेल में जीरो बैलेंस खाता या नॉर्मल सेविंग खाता खोल रहे हैं, उसमें दोस्तों पहले से यूपीआई वर्किंग होना चाहिए। अब ये कह रहे हैं भैया यूपीआई वर्किंग का क्या मतलब है, क्योंकि यूपीआई वर्किंग का मतलब उस फ़ोन में गूगल पे, फ़ोन पे, पेटीएम या भीम यूपीआई में से कोई भी यूपीआई एप्लीकेशन होना चाहिए। अब आप कहेंगे क्यों, तो ये मैं आपको बता दूं कि जब भी हम Airtel Payments Bank में सेविंग खाता खोलते हैं, पर्सनल इन्फॉर्मेशन, अपना बिजनेस इन्फॉर्मेशन, नॉमिनी, पैन और आधार वेरिफिकेशन, ओटीपी वेरिफिकेशन और अपना फोटो वगैरह खींच के हम लोग जो कैप्चर कर लेते हैं, लास्ट स्टेप हम लोग का आता है भाई एयरटेल का फंडिंग पेज। एयरटेल कहती है कि भाई आपका अकाउंट तभी activate होगा जब आप इनिशियल एक रुपया या मैक्सिमम आप जहाँ तक आपके लायक हैं वहाँ तक अगर आप ऐड करते हैं, यानी कि मिनिमम एक रुपया जब ऐड करेंगे तभी आपका अकाउंट activate होगा। तब इसमें देखिए दोस्तों, कई ऐसे लोग होते हैं कि अपने फैमिली में किसी का खोलते हैं उनके मोबाइल से, तो उनका कभी अकाउंट नहीं खुला हुआ होता है। तो जब अकाउंट नहीं तो यूपीआई किसका बनेगा, ये सबसे बड़ी बात है, ठीक है। तो जब वो वहाँ से पेमेंट करने जाएंगे तो वहाँ पे पेमेंट का ऑप्शन नहीं दिखाएगा। जो एयरटेल का पेमेंट्स पेमेंट्स गेटवे है, जहाँ पे फ़ोनपे, गूगल पे, पेटीएम, भीम यूपीआई के माध्यम से हमें activate करने के लिए ऑप्शन मिल जाता है, वो वहाँ पे शो नहीं करेगा। क्यों नहीं करेगा? क्योंकि भाई वह आपके मोबाइल में उस तरह का कोई एप्लीकेशन नहीं है, तो वो वहाँ पे शो नहीं करेगा, बिल्कुल ब्लैंक दिखाएगा और वहाँ पे आप बैलेंस ऐड नहीं कर पाएंगे और आपका अकाउंट activate नहीं हो पाएगा। तो भाई यूपीआई पहले से मोबाइल में होना अगर होगा तभी अकाउंट के लिए उस मोबाइल से अप्लाई करिएगा, ठीक है। अब आइए दूसरी बात हम जान लेते हैं कि जब भी हम खाता खोल रहे हैं, कई लोगों का यह प्रॉब्लम बता दे रहा हूँ तभी आपको स्पष्ट होगा कि मैं कहना क्या चाहता हूँ। अकाउंट कई लोग खोल रहे हैं और लास्ट में पेमेंट कर दे रहे हैं और activate के लिए Airtel Payments Bank को activate करने के लिए इनिशियल एक रुपये का पेमेंट करना होता है, ठीक है। मैं शॉर्ट में थोड़ा बताऊंगा, ठीक है, जल्दी जल्दी, ताकि वीडियो लॉन्ग ना हो। अभी वीडियो लगभग चार साढ़े चार मिनट का हो चुका है, ठीक है। तो मैं आपको बता दूं कि कई लोग क्या कर रहे हैं कि पेमेंट ऐड करने जा रहे हैं Airtel Payments Bank को activate करने के लिए इनिशियल एक रुपये का अगर कोई बैलेंस ऐड करता है, बैलेंस ऐड करने जा रहे हैं और लास्ट में फ़ोनपे गूगल पे में सक्सेस हो जा रहा है और एयरटेल में आके फेल हो जा रहा है क्योंकि मिसमैच लिख दे रहा है। अब मिसमैच का मतलब यह है कि भाई आप खाता खोल रहे हैं किसी दूसरे के नाम से और पेमेंट कर रहे हैं किसी दूसरे के यूपीआई से, तो वो अभी सक्सेस नहीं होगा, वो अभी आपका फेल हो जाएगा, पैसा फंस सकता है। तो इसमें आपको सावधानियां क्या रखनी है कि जिसके नाम से आप आ, क्या कर रहे हैं, जिसके नाम से आप Airtel Payments Bank में सेविंग खाता खोल रहे हैं उसी के नाम से भैया यूपीआई होना चाहिए, किसी बैंक में उनका खाता होना चाहिए, यूपीआई होना चाहिए, तभी जाके एयरटेल वाले एक्सेप्ट करेंगे, तभी वो पेमेंट सक्सेसफुल होगा और आपका अकाउंट activate होगा। तो इससे हमें क्या सीखना मिला कि अगर हम सुरेश के नाम से कोई Airtel Payments Bank में खाता खोल रहे हैं तो हमारे पास सुरेश के नाम से पहले से किसी बैंक में खाता होना चाहिए और उसी यूपीआई के माध्यम से हम Airtel Payments Bank वाले को पेमेंट करेंगे, इनिशियल पेमेंट, तब जाके हमारा अकाउंट activate होगा। अगर हमारा नाम मिसमैच होगा तो पेमेंट फंस जाएगा और तब वो आपके खाते में आने में थोड़ा सा देरी हो सकता है। तीसरा दोस्तों है, कई लोग इधर उधर का डेट ऑफ बर्थ वगैरह सीन डाल दे रहे हैं। तीसरा लगभग आप लोग जान रहे होंगे वह है कि आप 18 साल से कम हैं तो आप Airtel Payments Bank में खाता नहीं खोलेंगे। उसके लिए आपको जाना पड़ेगा Airtel Payments Bank के नज़दीकी ब्रांच पे, वहाँ पे आपको अपना Airtel Payments Bank का खाता खुलेगा। ऐसा नहीं है कि आप लोग टाइम वेस्ट एप्लीकेशन में करें तो भाई ऐसा कोई सिस्टम नहीं होने वाला है। बिना वेरिफिकेशन का रिप्रेजेंटेटिव वेरिफिकेशन होगा, गार्जियन का होगा, तब जाके आपका नॉर्मल खाता खोल पाएगा और उसका लाभ उठा पाएंगे। तो दोस्तों आज के वीडियो में यही कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला था। ये तीनों जो बातें हैं काफ़ी महत्वपूर्ण हैं। आप मेरे, अगर आपको विश्वास ना हो तो मेरे चैनल पे ये वीडियो पड़ा है, जाके देखिए कितने लोग इससे परेशान हैं। अगर ये सारी चीज़ें मालूम नहीं था उनको और वो बार बार बेचारे परेशान होते थे। तो भाई जाके देखिए हमारे चैनल पे कई ऐसी वीडियो पड़ी हैं, हो सके उससे आपको कुछ सीखने को और मिल जाए। तो दोस्तों आज के वीडियो में ये टॉपिक, यही कॉन्सेप्ट क्लियर करने वाला था। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी अच्छा लगता हो तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाइएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, धन्यवाद।